अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है नॉइज और Sound Pollution. देखो नाम से क्लियर है, नॉइज और Sound Pollution. देखो एक लिमिट भर में जब गाना बजता है या फिर कुछ भी होता है तो अपने को अच्छा लगता है, लेकिन एक लिमिट से ज़्यादा चल जाता है, जब हम लोग डिस्टर्ब होने सकते, हम लोग जब डिस्टर्ब होने लगते हैं किसी नॉइज से या फिर किसी साउंड से, तो हम लोग बोलेंगे नॉइज पोल्यूशन। अब इसको और सिंपली करते हैं हम लोग। देखना ट्रैफिक में क्या होता है, बहुत ज़्यादा नॉइज निकलता है। आप देखना जब किसी इंडस्ट्रीज के बगल से जाओगे तो वहाँ बहुत ज़्यादा नॉइज निकलता है। और कभी-कभी देखना जब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के पास, जब जहाँ पे कहीं पे कंस्ट्रक्शन हो रहा है तो वहाँ पे जब आप जाओगे तो वहाँ बहुत ज़्यादा आवाज़ होता है, बहुत ज़्यादा नॉइज वहाँ से निकलता है, साउंड निकलता है। कभी कभी देखना कि आपके घर के बगल से बहुत ज़्यादा लाउड म्यूजिक निकाल के शादी में लोग जाते हैं ना, तो वो जो लाउड म्यूजिक होता है, ये सब जो अभी मैंने आपको बताया कि मशीन से आवाज़ निकलना, कंस्ट्रक्शन से, लाउड म्यूजिक, ट्रैफिक में, ये सब जो एक, अ, नॉइज़ है ना, ये सबको हम लोग टॉलरेट नहीं कर पाते हैं ना। हमारा जो टॉलरेट करने का एक लेवल है ना, उससे आगे निकल जाता है। जब उस टॉलरेट करने के लेवल से आगे निकल जाता है कोई नॉइज़, जैसे मान लो अभी नॉर्मल बैठा हूँ, कोई नॉर्मल गाना बज रहा है तो मैं उसको टॉलरेट कर सकता हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा जोर से बजने लगे तो क्या मैं इसको टॉलरेट कर पाऊंगा? नहीं, वो मेरे लिए क्या हो जाएगा, डिस्टर्बिंग हो जाएगा। तो जैसे वो क्रिएट करने लगेगा डिस्टर्बेंस, कोई भी ना नॉइज, कोई भी साउंड जब वो डिस्टर्बेंस क्रिएट करने लगेगा तो हम लोग क्या बोलेंगे, हमारा जो सराउंडिंग, हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारा इन्वायरमेंट में उस तरह का साउंड यदि डिस्टर्बेंस क्रिएट करने लगेगा, हम लोग बोलेंगे हमारा जो, अ, साउंड है, नॉइज पोल्यूशन हो रहा है। नॉइज पोल्यूशन क्या होता है? बेसिकली नॉइज पोल्यूशन कब होता है? जब कोई हार्मफुल, हाँ यहाँ पे देखो मैंने लिखा भी है, हार्मफुल साउंड और अनवांटेड साउंड, आप इसको नॉइज भी कर सकते हो, अनवांटेड और हार्मफुल साउंड, जैसे कि ट्रैफिक से निकलता है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी से, इंडस्ट्रीज से, लाउड म्यूजिक बजाता है, और ये सब को क्या होता है, हमारा जो एक टॉलरेट करने का, जो म्यूजिक टॉलरेट करने का जो एक लेवल होता है ना, उसको एक्सीड कर जाता है। और जैसे एक्सीड कर जाएगा, क्या करने लगता है ये लोग, ये लोग नहीं, ये जो साउंड है क्या, क्या करता है फिर, हम लोगों को डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है। और जैसे डिस्टर्बेंस क्रिएट हुआ, हम लोग क्या बोलेंगे, नॉइस पोल्यूशन हो रहा है। देखो यहाँ पे अब ये इलस्ट्रेशन देखो आप नीचे, ये एक पर्सन है ना, देखो ये ट्रेन जा रहा है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, ये गाना बज रहा है, यहाँ से प्लेन जा रहा है, है ना, ये ट्रैफिक का आवाज़ है, इसको टॉलरेट नहीं कर पाए। टॉलरेट करने का जो लेवल है ना, उससे ज़्यादा है नॉइस का लेवल। तो इस तरह का जो नॉइज होगा ना, उसको हम लोग बोलेंगे नॉइज पोल्यूशन। बाप रे गर्मी है यार। देखो नॉइज पोल्यूशन किसको हम लोग बोलेंगे? Excess disturbing level of noise, जो क्या करता है, नेचुरल एनवायरनमेंट को डिस्टर्ब करेगा, है ना, डिस्टर्ब करेगा। एक्सेस और डिस्टर्बिंग लेवल जो होता है नॉइज का, जो कि नेचुरल एनवायरनमेंट को डिस्टर्ब करता है। इससे क्या होता है, ह्यूमन हेल्थ, हम लोगों का हेल्थ पे भी इफेक्ट पड़ता है। अब मेरे कान के बगल में बहुत ज़्यादा जोर से यदि म्यूजिक बजने लगे तो बताओ मेरे कान का क्या होगा, तो मेरा हेल्थ तो खराब होगा ना भाई। यहाँ पे बहुत सारा आप देख सकते हो, ये ट्रैफिक में लोग फंसे हैं, बहुत ज़्यादा हॉन्क पे हॉर्न पे हॉर्न बज रहा है, जिसकी वजह से लोग का जो एक टॉलरेट करने का लेवल है ना, उसको एक्सीड कर रहा है। इसीलिए यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि नॉइज पोल्यूशन हो रहा है। अब सवाल है कि नॉइज पोल्यूशन कैसे हो रहा है। अभी जब पिक्चर्स देखे होगे ना, आपको ऐसे ही समझ में आ गया होगा नॉइज पोल्यूशन कैसे होता है। यहाँ पे देखो, एक पिक्चर्स देखो, ये जो ये जो मशीन होता है ना, जो रोड में यूज होता है, ये बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है यार, मुझे भी डिस्टर्ब करता है। तो मैं क्या कह सकता हूँ, ये कहीं ना कहीं क्या कॉज कर रहा है, नॉइज पोल्यूशन। चलो देखो, अब ये जो नॉइज पोल्यूशन है ना, सबसे पहले ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा नॉइज क्रिएट करता है। ट्रैफिक में देखना जो बहुत सारा व्हीकल्स होते हैं ना, वो व्हीकल्स क्या करता है भाई, नॉइज पोल्यूशन करता है। इसमें कि कार, मोटरसाइकिल, बसेस, एयरप्लेन, ये सब ट्रांसपोर्टेशन में ही आ जाएगा। ये सब क्या करता है, बहुत ज़्यादा नॉइज पोल्यूशन करता है। ये जनरली आपको कहाँ दिखेगा, अर्बन एरियाज में। जनरली आपको ट्रांसपोर्टेशन से पोल्यूशन होता आपको अर्बन एरिया में दिखेगा। गांव में, विलेजेस में तो बहुत कम गाड़ियां चलती है, तो वहाँ पे आप कह सकते हो इससे कोई ज़्यादा इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होता, लेकिन शहर वाले एरिया में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होता है। नेक्स्ट, नॉइस पोल्यूशन कौन क्रिएट करता है, तो अपना इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़। बहुत सारा इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ होता है। आप जानते हो ना, इंडस्ट्रीज में बहुत बड़ा बड़ा मशीन्स होता है, इक्विपमेंट यूज होता है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में, इंडस्ट्रीज में कोई चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए, तो वहाँ पे जो नॉइस का लेवल होता है ना, बहुत ज़्यादा होता है। तो उसके आसपास का जो पूरा सराउंडिंग में वो नॉइस फैल जाता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि नॉइस पोल्यूशन इंडस्ट्री में बहुत सारा एक्टिविटीज़ करने से, मतलब इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ से भी नॉइस पोल्यूशन होता है। नेक्स्ट है अपना कंस्ट्रक्शन साइट्स। आप कंस्ट्रक्शन साइट्स पे जाओगे तो देखना वहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉइज़ होता है। वहाँ पे ड्रिलिंग चलते रहता है, घर में बहुत सारा कुछ ड्रिलिंग होता है, जनरेटर चलता है, <clears throat> कोई चीज़ निकालने के लिए। आजकल तो हर एक कुछ के लिए ड्रिलिंग होता है, और जब भी ड्रिलिंग करोगे तो बहुत ज़्यादा आवाज़ निकलता है। तो कंस्ट्रक्शन साइट से भी बहुत ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन होता है। उसके बाद आप देखना कि इंटरटेनमेंट यदि कुछ हो रहा है, जैसे लाउड म्यूजिक शादी उदी में जाते हैं हम लोग, या फिर कोई कंसर्ट हो रहा है, कोई स्पोर्टिंग इवेंट हो रहा है, जैसे कि आप कभी जाके मैच देखोगे तो वहाँ पे देखना कितना सारा हल्ला होता है। आप जैसे नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, जब मैं वहाँ गया तो देखा कि वहाँ पे लगभग वन लाख पीपल थे, और जब हल्ला करते थे, एक लाख लोग हल्ला करेंगे तो सोचो कितना ह्यूज होगा।
तो स्पोर्टिंग इवेंट में भी नॉइस पोल्यूशन होता है। उसके बाद जब लोग बहुत ज़्यादा गैदरिंग करते हैं एक जगह पे, जैसे कि मान लो कोई सवाल लगा कि कुछ भी हो रहा है, कुंभ हो रहा है, इस तरह का जो रिलीजियस गैदरिंग होता है या फिर कोई भी गैदरिंग, पॉलिटिकल गैदरिंग, जब कोई नेता आके भाषण देता है ना, उस टाइम भी बहुत ज़्यादा गैदरिंग होता है। मोदी जी बोलते हैं ना, ताली बजाइए भाई और बहनों, जोर से हल्ला करो, है कि नहीं है, हाँ या ना, तो उसमें भी तो हल्ला होता है भाई। खैर, तो हम लोग देख लिए कि इंटरटेनमेंट या रिक्रिएशनल सोर्स से भी क्या होता है भाई, नॉइस पोल्यूशन होता है। नेक्स्ट है अपना urbanisation and population density. Urbanisation का जैसे कि देखो, पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ेगा तो नॉइस पोल्यूशन भी बढ़ेगा। पॉपुलेशन डेंसिटी मतलब कि कम प्लेसेस में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जब रहते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं, जहाँ का ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी मतलब कम एरिया में ज़्यादा लोग रहते हैं, जहाँ पे रहेंगे वहाँ ज़्यादा पोल्यूशन होगा, नॉइस पोल्यूशन होगा, है ना। नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग इफेक्ट। नॉइस पोल्यूशन से क्या इफेक्ट होगा। मान लो नॉइस पोल्यूशन से इफेक्ट क्या होगा ये हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहला हेल्थ इम्पैक्ट होगा, हम लोगों पे हेल्थ इम्पैक्ट होगा। अब सवाल है हेल्थ इम्पैक्ट क्या होगा भाई? <clears throat> हेल्थ इम्पैक्ट में ये हो सकता है, सबसे पहला तो आपका ये जो सुनने की कैपेसिटी है ना, सुनने का जो पावर है, हियरिंग जो आपका है, ये हियरिंग लॉस हो जाएगा, ये सुनना आपको कम हो जाएगा, आप सो नहीं पाओगे। यदि बहुत ज़्यादा आवाज़ हो गई, मान लो मेरे घर के बगल में बहुत ज़्यादा ड्रिलिंग हो रहा है, तो क्या मैं सो पाऊंगा? नहीं। इससे स्ट्रेस होगा, एंग्जाइटी होगा, ब्लड प्रेशर आपका हाई हो जाएगा, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज आपको हो सकता है। किसके वजह से? नॉइस पोल्यूशन, बहुत ज़्यादा यदि नॉइज हो रहा है तो। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन एंड कंसंट्रेशन इंटरफेरेंस। यदि आप किसी से बात कर रहे हो या फिर आप कोई चीज़, मान लो कि मैं पढ़ रहा हूँ, मेरे घर के बगल में बहुत ज़्यादा ड्रिलिंग हो रहा है, तो क्या मैं कंसंट्रेट कर पाऊंगा? नहीं कर पाऊंगा। या मैं किसी से बात कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा बगल में नॉइज हो रहा है या शादी हो रहा है, वहाँ पे गाना बहुत बहुत ज़्यादा वॉल्यूम में बज रहा है, तो क्या मैं बात कर पाऊंगा किसी से? नहीं कर पाऊंगा, है ना। तो नॉइस पोल्यूशन की वजह से क्या होता है, देखो इफेक्ट देखो, लोग कम्युनिकेट नहीं कर पाते ढंग से, कंसंट्रेशन नहीं हो पाता है, बहुत सारे लोग सो नहीं पाते हैं, स्लीप डिस्टर्बेंस हो जाता है, स्लीप पैटर्न। मान लो कि मेरे घर के बगल में बारह बजे रात तक डेली कंसर्ट हो रहा है, तो मैं सो पाऊंगा? मेरा सोने का टाइम दस बजे है, तो मेरा जो एक स्लीपिंग, आप कह सकते हो स्लीपिंग जो मेरा टाइम है ना, वो स्लीपिंग पैटर्न जिसको हम लोग बोलते हैं, स्लीपिंग पैटर्न डिस्टर्ब हो जाएगा, है ना भाई। तो नॉइस पोल्यूशन का इफेक्ट देख रहे हो, स्लीपिंग डिस्टर्बेंस भी होता है। नेक्स्ट है इंपेयर्ड लर्निंग परफॉर्मेंस। <clears throat> देखो मान लो कोई स्कूल है, स्कूल के बगल में कोई स्पोर्ट्स, स्पोर्ट नहीं बोल सकते हो, स्कूल के बगल में कोई मैदान है और उस मैदान में मान लो पॉलिटिकल रैली डेली हो रहा है, तो इससे क्या होगा, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो है जहां पे लर्निंग का काम चल रहा है, जहां पे कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो क्या ये पॉसिबल हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। इससे क्या होगा, परफॉर्मेंस कम होगा, एकेडमिक्स जो है वहाँ का स्कूल्स का वो खराब हो जाएगा, है ना। तो ये क्यों हो पाया, एकेडमिक्स क्यों खराब हुआ स्कूल का? ड्यू टू बहुत ज्यादा नॉइज होने की वजह से। नेक्स्ट है इन्वायरमेंटल डिस्टर्बन। देखो इन्वायरमेंट का जो नेचुरल बिहेवियर होता है ना, उसको नॉइज पोल्यूशन डिस्टर्ब कर देता है। वाइल्ड लाइफ का जो एक टाइमिंग है, वाइल्ड लाइफ डिस्टर्ब होगा, इकोसिस्टम इम्बैलेंस हो जाएगा, इसकी वजह से बायोडाइवर्सिटी का भी लॉस होगा। मान लो यहाँ पे बहुत सारा जानवर रहता है, लेकिन यहाँ पे मैं इंडस्ट्रीज लगा दूंगा और बहुत ज़्यादा आवाज़ होगा, तो देखना इंडस्ट्रीज के आसपास में आपको जनरली आपको नहीं, अ, बर्ड्स दिखेगा ज़्यादा, नहीं ज़्यादा जानवर दिखेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे नॉइज़ इतना ज़्यादा होता है ना, एक जानवर के लिए उसको टॉलरेट करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। और जब वहाँ पे, अ, ऑर्गेनिज्म नहीं होगा तो हम लोग क्या कहेंगे, बायोडाइवर्सिटी उस एरिया का बहुत खराब हो गया है, इकोसिस्टम उधर का बहुत खराब हो गया है। तो इन्वायरमेंटल डिस्ट्रप्शन भी होता है नॉइज पोल्यूशन की वजह से। अब हम लोग देखते हैं, चलो प्रॉब्लम तो देख ली भैया, ये, ये प्रॉब्लम है और ये, ये अफेक्ट भी हो रहा है। अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं नॉइज पोल्यूशन। थोड़ा हम लोग देख लेते हैं सॉल्यूशन नॉइज पोल्यूशन, है ना। <clears throat> सबसे पहले हम लोग क्या कर सकते हैं, अर्बन प्लानिंग एंड जोनिंग। हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक प्लान बनाना पड़ेगा, है ना, कि इस एरिया को हम लोग, जैसे कि मान लो इंडस्ट्री वाला एरिया है, तो अपने को ये, अ, सेपरेट करना पड़ेगा कि भैया देखो ये इंडस्ट्रीज वाला एरिया, ये रेसिडेंशियल एरिया है। अब ये रेसिडेंशियल एरिया, यहाँ पे लोग रहते हैं, यहाँ पे लोग रहते हैं, तो यहाँ पे आप इंडस्ट्रीज नहीं लगा सकते हो। इंडस्ट्रीज लगाओगे तो यहाँ के लोग सो पाएंगे, स्लीपिंग ही डिस्टर्बेंस हो जाएगा, यहाँ के लोग तो सो भी नहीं पाएंगे। तो प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, जोनिंग करना बहुत ज़रूरी है, है ना, कि ये, ये कमर्शियल एरिया है तो यहाँ पे नॉइज तो होगा, है ना। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यदि हम लोग अर्बन प्लानिंग करेंगे ना, तो इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, नॉइज एक्सपोजर को, जैसे मान लो रेसिडेंट्स का जो नॉइज एक्सपोजर है उसको हम लोग कम कर सकते हैं। कैसे? प्लानिंग से। यदि प्लानिंग नहीं करेंगे तो कोई इंडस्ट्रीज कहीं लगा लेगा, लोग कहीं रहने लगेंगे, समझ रहे हो ना। तो इससे क्या होगा, नॉइज पोल्यूशन कंट्रोल नहीं हो पाएगा। लेकिन अर्बन प्लानिंग यदि हम लोग कर दे, जोन बांट दे, है ना, प्रॉपर अर्बन प्लानिंग कर दे और सेपरेट कर दे रेसिडेंशियल एरिया को नॉइजी एरिया से, मतलब इंडस्ट्रियल एरिया कमर्शियल एरिया से, तो क्या हो सकता है, नॉइज पोल्यूशन कम हो सकता है।
<clears throat> उसके बाद है नॉइज बैरियर एंड इंसुलेशन। हम लोग जैसे मान लो कभी वॉल बनाते हैं ना, वॉल बनाते हैं जैसे कि हाईवे के अगल बगल में, रेलवेज है हमारे घर के अगल बगल में, तो उस उधर क्या करना चाहिए अपन को, अपन को उधर क्या करना चाहिए ना, जो हम लोग घर बनाते हैं ना उसको इस तरह से डिज़ाइन करना चाहिए, इस तरह से बनाना चाहिए कि जैसे देखते हो ना आजकल रूम में लोग नॉइज़ बैरियर लगाते हैं, बाहर का आवाज़ अंदर नहीं आता है, तो वो सब चीज़ करना चाहिए कहाँ पे, जहाँ पे आपका घर यदि आप कह लो कि हाईवेज़ के बगल में है, रेलवेज़ के बगल में या किसी कंस्ट्रक्शन साइट्स के बगल में, तो वहाँ पे ये बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है, यदि आप इंसुलेशन कर दोगे ना तो नॉइज़ का जो लेवल है ना वो कम हो जाता है, बाहर का आवाज़ कम हो जाता है। नेक्स्ट है नॉइज़ रेगुलेशन एंड इन्फोर्समेंट। <clears throat> देखो कोई भी चीज़ लिखते हो ना वहाँ पे proper management, public awareness, noise regulation, enforcement government के द्वारा, ये सब सब में फिक्स है। हर एक पोल्यूशन का सॉल्यूशन में आपको लिखना है, प्लानिंग लिखना है। खैर, तो नॉइज रेगुलेशन में गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, गवर्नमेंट को रेगुलेशन लाना चाहिए <clears throat> और भी अच्छे से रेगुलेशन लाना चाहिए, कितना लेवल का किस एरिया में नॉइज होना चाहिए, ये सब चीज़ें। इसके साथ साथ आप लॉज बना दो, रेगुलेशन बना दो, उसको क्या करना पड़ेगा गवर्नमेंट को, उसको इन्फोर्स भी करना चाहिए, है ना। सिर्फ कानून बनाने से नहीं होगा, आपको उसको क्या करना पड़ेगा भाई, इन्फोर्स भी करना चाहिए। गवर्नमेंट क्या करती है, बहुत बार रेगुलेशन बना देती है लेकिन उसका इन्फोर्समेंट ढंग से नहीं करती है, और फिर क्या फायदा लॉज बना के जब इन्फोर्समेंट ही आप नहीं करोगे तो क्या कोई फायदा नहीं है। तो नॉइस पोल्यूशन को कैसे हम लोग कम कर सकते हैं, क्या सॉल्यूशन है? तो सॉल्यूशन ये है कि हम लोगों को गवर्नमेंट को बोलना चाहिए भाई नॉइस पोल्यूशन से रिलेटेड आप रेगुलेशन लाओ और क्या करो, उसको इंप्लीमेंट करो, रेगुलेशन को इंप्लीमेंट करो। नेक्स्ट है पब्लिक को अवेयर करो, है ना, एजुकेशन फैलाओ नॉइस से रिलेटेड, है ना, कि भाई इससे ज़्यादा लेवल का हार्मफुल होता है, आपके लिए हार्मफुल होगा, बेसिकली आपको अवेयर करना है लोगों को, है ना। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट है नॉइज कंट्रोल इन डिजाइन। देखो थोड़ा ऊपर करता हूँ, तो जो आर्किटेक्ट होते हैं ना, जो जो मान लो अर्बन प्लानिंग कर रहे हैं घर बनाना, तो उनको इस तरह से घर को बनाना चाहिए या फिर इस तरह से प्लानिंग करना चाहिए, उसमें साउंड प्रूफिंग मटेरियल यूज करे, वेंटिलेशन क्वाइट हो, समझ रहे हो, ग्रीन स्पेस ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो ये चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना है आर्किटेक्ट जो अर्बन प्लानर है ना, घर बनाने टाइम या फिर आप भी घर बनाओगे तो ये सब चीज़ का ध्यान रखना, साउंड प्रूफिंग मटेरियल यूज़ करना ताकि बाहर का आवाज़ कम अंदर आए। अब देखो बाहर का आवाज़ यदि ज़्यादा अंदर आएगा तो उससे आपको डिजीज हो सकता है, फैक्ट में पढ़ा था ना अपना। उसके बाद पर्सनल इफेक्ट, सॉरी पर्सनल एफर्ट, इसमें बहुत ज़रूरी है इंडिविजुअल्स का एफर्ट, है ना। यदि हम लोग क्वाइटर रहेंगे, हम लोग एप्लीकेशन से, हम लोग यदि कोई भी घर में जैसे सामान यूज़ करते हैं तो क्या बोलते हैं उसको, जो कम नॉइस करे उसको यूज़ करना चाहिए, है ना। व्हीकल जो कम आवाज़ करे उसको यूज़ करना चाहिए। तो ये पर्सनल लेवल पे यदि हम लोग हर एक इंसान एफर्ट लगाए तो हम लोग नॉइस पोल्यूशन को कम कर सकते हैं। उसके बाद है अ कंक्लूजन, ठीक है। कंक्लूजन, कंक्लूजन में देखो फिर एक ही बात बोलूंगा मैं, आपके और मेरे चाहने से सिर्फ कुछ नहीं होगा। यदि मैं चाह लूंगा तो उससे कुछ नहीं होगा। इसमें क्या करना पड़ेगा, कलेक्टिवली सारे लोगों को मिलके, सारे लोगों को मिलके इंडिविजुअल्स को आना पड़ेगा, कम्युनिटी को आना पड़ेगा, गवर्नमेंट को आना पड़ेगा, बिजनेसेस हाउस को आना पड़ेगा। तो ये सारे लोग मिलके क्या कर सकते हैं, हम लोग पोल्यूशन, नॉइस पोल्यूशन को कम कर सकते हैं। साथ साथ इतना सारा जो हम लोग सॉल्यूशन पढ़े इसको इंप्लीमेंट करना चाहिए। ये सब इंप्लीमेंट करके हम लोग क्या कर सकते हैं, एक पीसफुल एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हैं और नॉइस पोल्यूशन को कम कर सकते हैं।